हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Husky Lab Pet Shop में। आज हम आए हैं इंडिया की नॉर्थ सिटी हिसार में और हमारे साथ एक खास शख्स है मनोज यादव जी, जो कि Rottweiler की दुनिया के एक जाने मानी हस्ती हैं। हम मिलवाते हैं आपको मनोज यादव जी से। नमस्कार मनोज यादव जी, हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार दोस्तों।
सर, हम जानना चाहेंगे आपसे कि आपके पास कौन-कौन सी ब्रीड हैं और आपको सबसे ज़्यादा कौन सी ब्रीड पसंद है?
देखिए, मैं एक तो Rottweiler ब्रीड करता हूँ और Labrador करता हूँ, लेकिन मेरी ज़्यादा पसंद है Rottweiler.
ठीक है सर, आप मुझे इस ब्रीड के बारे में बताइए कि जो Rottweiler है उसमें क्या स्पेसिफिक फीचर्स हैं और किस तरह का पर्सन उसे अडॉप्ट कर सकता है, क्या वो एक फैमिली डॉग बन सकता है?
ये बिल्कुल रख सकते हैं, क्योंकि मेन है कि इस के जो हम पाल कैसे पालेंगे, उसको हम केयर कैसे करने हैं।
ठीक है
अगर आप देखिए अच्छे से केयर करोगे, फैमिलियर रखोगे तो हर आदमी रख सकता है Rottweiler. Rottweiler को ये नहीं है कि यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा एग्रेसिव जो लोगों ने बना रखा है मेंटलिटी। अब देखिए, अगर आप उसकी केयर नहीं करेंगे तो ख़राब होगा। चीज़ की चीज़ की वैल्यू करो, आप अच्छे से रखो, कभी अग्रेसिव नहीं होता डॉग।
जी।
देखिए, सबसे मेन बात तो मेरे को ना जो Rottweiler शो करने में जो मज़ा आता है उस जैसा मज़ा ना लैब में नहीं आता। लैब मैंने रखा है, लैब लैब जो ना शो भी किया, बेस्ट इन शो भी लगा, लाइनअप भी लगा, लेकिन उसमें नहीं आता जितना Rottweiler को हम पकड़ के शो करते हैं। एक लगता है कि यहाँ पे कुछ स्ट्रॉन्ग चीज़ ले रखी है, मस्कुलर है, जब मूव होता है तो ये लगता है हाँ भी कुछ काम कर रहा है अगला। दूसरा फिर क्या है, एक ब्रीड करते हैं, हर एक की अपनी अपनी पसंद है। मेरी तो Rottweiler पसंद है, हर एक की अपनी अपनी पसंद चलती है, कोई कुछ पसंद करता है, कोई कुछ पसंद करता है। फीचर्स है, ये लगता है हाँ भी लॉयल। दूसरा फिर इसके अंदर एक जो अगर्शन लगता है कि कुछ खड़ा हुआ दिख रहा है, लेकिन उसमें समस्या ये आती है जब हम लैब करते हैं, लैब में यूँ लगता है कि हाँ भी हम उसको चला रहे हैं, इसमें ये लगता है ये अपने आप उड़ा चल रहा है। ब्रीड में के अंदर क्या है, इसकी जो वर्किंग ब्रीड है, जब हम इसको वर्किंग के हिसाब से चलाएंगे, मूवमेंट कराओ, वर्कआउट करवाओ, ये ये ब्रीड जो है मस्कुलर बहुत है और सबसे मेन साइज़ के अंदर एक मिडिल साइज़ में है। जब हम इसको मूव कराएं और उसके साथ वर्कआउट के अंदर हम जैसे स्विमिंग होगी, रनिंग होगी या स्टेयर्स हो गया, इस टाइप से हम इसको वर्कआउट करवा लीजिए। बाकी इसकी क्वालिटी की बात करें, ये इसके अंदर सबसे बढ़िया बात क्या है, ये नर्वस नहीं होता, मस्कुलर है, एनर्जेटिक है। जब हर टाइम जो एक, एक अलग एनर्जी होती है, ऐसा लगता है जैसे अभी उठा और अभी चल देगा।
सर, आप हमें ये बताइए कि अगर कोई पर्सन Rottweiler के पपी को किसी अच्छे ब्रीडर से ख़रीदता है अच्छे प्राइस पे, तो उसको किन खास चीज़ों का ध्यान रखना ज़रूरी है?
देखिए, सबसे पहली बात तो मैं आपको ये कहूँगा कि आप भी किसी अच्छे ब्रीडर से लीजिए, और ब्रीडर के साथ साथ आप उसके पेरेंट्स, उसकी जो पेडिग्री है वो क्या है, उसके जो पेरेंट्स में पीछे से कोई डिजीज़ तो नहीं आ रही जिसकी वजह से आपके पपी में वो डिजीज़ ना आ जाए। फिर दूसरा उसके साथ एक चीज़ और देखिए, कहते एक अच्छे रेपुटेटिव कैनल से ले, लेते हैं आप, वो हमेशा ही आपको एक बेस्ट चीज़ प्रोवाइड कराने की कोशिश करता है। ये नहीं कहता है उसको सिर्फ ट्रेडिंग नहीं करनी, वो अपना ब्रांड, अपना नाम के हिसाब से पप्पी देगा आपको।
सर, अगर हम ब्रीड्स के स्टैंडर्ड की बात करें तो आप अपनी ब्रीडिंग के स्टैंडर्ड को किस लेवल पे देखते हैं? कैरियर के बारे में बताइए, कुछ अचीवमेंट्स के बारे में हम जानना चाहेंगे।
मैं ये सोचता हूँ कि किसी को अच्छा बच्चा दूँ, आगे जाके शो हो, शो हो के जीते हो और उसका नाम हो। और आप थोड़ी बहुत ये है जो मेरे प्रयास रहे हैं, जो मैंने मेहनत की है, वो थोड़े बहुत जो आपने देखा ही पीछे शील्डें लगा रखी हैं। अचीवमेंट की बात करते हैं। अचीवमेंट में देखिए कुछ दो हज़ार आठ से लगा था।
जी।
शुरू में क्या है, एज ए पेट रखना शुरू किया था मैंने।
ओके।
उसके बाद मैंने शो करना स्टार्ट कर दिया।
जी।
शो करना स्टार्ट किया, विनिंग्स भी हुई, जीता भी, और फिर बहुत सी चीज़ें खोई भी हैं, बहुत सी चीज़ें पाई भी हैं।
जी।
काम करते रहे और अब तक चलते जा रहे हैं। ये कुछ एक मेरी विनिंग्स हैं जो पीछे रखी हैं। और बाकी और अचीवमेंट्स के बारे में अपने मुँह से क्या कहूँ। हाँ जी।
सर, हमने आपके कैनल में बहुत सारे डॉग्स देखे हैं, लेकिन हम ये जानना चाहते हैं कुछ एक दो डॉग्स के बारे में जो आपके दिल के बहुत करीब हों, जो आपको बहुत पसंद हों।
देखिए, वैसे तो सभी डॉग मेरे को पसंद है, लेकिन अभी जो मैं कैनल के अंदर है मेरे पास दो डॉग हैं।
जी।
एक Labrador है, वो, वो जना इंडियन चैम्पियन है, ला, लाइनअप लगा हुआ है, बेस्ट इन शो लगा हुआ है।
ओके। जी।
फिर और जब एक नंबर पे हम अगर पसंद कर रहे हैं आज की तारीख में, तो क्यों पसंद Rottweiler है तो Rottweiler होगा।
हाँ जी, हाँ जी। ओके।
Rottweiler का है मेरे पास मेल एंड रोसे उनको रोट मल्टी मल्टी चैम्पियन है ये। इसकी विनिंग्स इंडिया के मोस्ट विनिंग डॉग्स में आती है। दूसरा प्लस में इसकी जो प्रोड्यूसिंग है, प्रोड्यूसिंग के अंदर भी टॉप है ये, टॉप प्रोड्यूसर के में काउंट आता है इसका।
ओके।
ये ये आज तक ये लगा लो इंडिया के अंदर आया है सबसे अच्छे उस लेवल पे। तो ये जना सर्बिया से इंपोर्ट है, वहाँ से जूनियर जूनियर सर, सर्बियन चैंपियन रहा है और इंडिया के अंदर ग्रैंड चैंपियन है। इस इसने ये काफ़ी उसमें बेस्ट इन शो भी लगा है। मतलब ये लगाओ हर हर अच्छे ब्रीडर की पहली पसंद है।
हाँ जी, हाँ जी।
अब इसके अलावा इसकी सबसे बढ़िया बात क्या है, मूवमेंट। जब इसको पकड़ के शो करते हैं ना तो लगता है हाँ भाई कुछ चीज़ पकड़ के हम शो कर रहे हैं, और मूवमेंट इतनी सुंदर, ये अपने आप ही जीतने वाला डॉग है।
सर, हमने आपका कैनल देखा है, आपने उसे बहुत अच्छे से मेंटेन किया हुआ है और आपके कैनल में स्विमिंग पूल भी है, लेकिन हम ये जानना चाहते हैं कि आपको रूटीन में सबसे ज़्यादा किन प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता होगा?
देखिए, सबसे बड़ी दिक्कतें हर टाइम आती हैं, फेस भी करनी पड़ती है हमें। जैसे पपी स्टार्ट हुआ, स्टार्टिंग में पपी की केयर, जो वो उसका एनवायरनमेंट, टेम्परेचर मेंटेन करना, फिर उनकी ग्रोइंग के हिसाब से जो उसकी डाइट, फिर उसके बाद टाइमली उसकी जो वैक्सीन होगी, और उसके बाद जैसे उसकी वर्कआउट स्टार्ट हो जाती है।
जी। जी।
फिर कई बार ऐसा काम भी हुआ है हमारे साथ कि हाँ भी हम डॉग अच्छा तैयार करते हैं, एक साल का हो गया, शो शो के लेवल का हो गया, और कोई ना कोई ऐसी दिक्कत आ जाती है कि हाँ भी वो कई बार ना आप, हालांकि गलती नहीं होती लेकिन फिर भी ना वो बीमार हो जाता है, या कई बार ऐसा होता है कि हाँ भी कोई ऐसे ऐसे इंजरी हो जाती है कि जिसकी वजह से हम शो नहीं कर पाते, वो एज ए पेट रह जाता है हमारे लिए।
हाँ जी।
ये ये दिक्कतें आती हैं। उसके साथ साथ हम जैसे आगे ब्रीडिंग कर रहे हैं, फिर हमें ट्रैवलिंग का दूर तक दूर जाके ज़रा फीमेल मैट करवानी, इस टाइप की समस्याएं आती हैं।
जी। जी।
और जो जब हम कोई डॉग नया आ जाता है, क्या पता अंदर जब कैनल के अंदर वो कोई नई डिजीज लेके लेके आ जाए, इस चीज़ का भी हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है।
ओके।
जैसे कुछ ऐसी बीमारी है जैसे पार्वो हो गया या टिक फीवर हो गया, कई बार इनकी वजह से पूरा कैनल ख़त्म हो जाता है। जैसे ह्यूमंस के अंदर जैसे अपने आता है, जैसे प्लेटलेट डाउन होती है, वैसे ही टिक्स फीवर में भी ये चीज़ें दिक्कत फेस करनी पड़ती है हमें। और पार्वो तो एक ऐसी बीमारी है जो ये लगा लो कैनल के अंदर एंट्री कर गया तो लगातार कई लोग को लेके बैठ जाता है।
सर, हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आपके कैनल में काफ़ी सारे लीटर्स होते हैं, काफ़ी सारे पपीज़ होते हैं, तो आप उन्हें किस तरह से मेंटेन करते हैं?
देखिए, पपीज़ के लिए जैसे हम, हम मैंने अलग से जो ना फीमेल्स के लिए अलग अलग रूम्स बनाए हुए हैं।
ओके।
जब वो कंसीव हो जा होती है उसको वहाँ पे रखना शुरू कर देता हूँ, और लीटर जब होता है तो उनको वहाँ पे रखता हूँ। बाकायदा सबसे पहला काम तो टेम्परेचर,
ठीक।
टेम्परेचर हम उसका 25 टू 30 डिग्री बस इतना ही होना चाहिए पपीज़ का।
ओके।
इससे अगर ज़्यादा होगा तो पपीज़ को गर्मी लगेगी और उससे कम होगा तो ठंड लगती है।
ठंड लगे।
तो इसलिए हम ये कोशिश करते हैं कि टेम्परेचर बस इतना ही मेंटेन हो। एक अलग से आप देखेंगे कैनल के अंदर एक रूम बनाया हुआ है, उस वो ज़रा पूरा प्रॉपर ये लगा लीजिए, हर रोज़ दिन में दो दो बार सफाई होती है उसकी।
जी। तो दोस्तों, आज मैं Rottweiler से मिली और उससे मिलने के बाद मैं काफ़ी खेली भी हूँ उसके साथ, और उससे मिलने के बाद मुझे ऐसा नहीं लगा कि वो एक फैमिली डॉग नहीं बन सकता, बिकॉज़ मैंने बहुत सुना उसके बारे में ऐसा कि वो बहुत एग्रेसिव है और एक फैमिली डॉग नहीं बन सकता, बट ऐसा नहीं है। मेरी वो थिंकिंग चेंज हो चुकी है और आप लोग भी अगर उसे परचेज़ करते हैं तो इजीली परचेज़ कर सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा।
Thank you so much sir, आपने हमें अपना कीमती समय दिया और इतनी पेट्स के बारे में हमें इतनी जानकारी दी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार।
तो दोस्तों ये थे मनोज यादव जी, और अगर आपकी कोई क्वायरीज़ हो तो आप इनके नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको इनका कांटेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और प्लीज़ गाइज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।